बातें यूपी की अगर आप रगुलर्ली देख रहे हैं तो अब तक तो आपको यूपी का माप याद हो गया होगा नहीं याद है तो जड़ा एक बार फिर से देखते हैं तो ये है हमारे प्यारे यूपी का माप यूपी के 75 जिलों में ये जो जिला दिख रहा है ये अलिगर्ण के नाम से जाना जाता है अलिगर्ण ताले के लिए बड़ा मश्यूर ने ये जिला 3788 किलोमेटर स्क्वायर में बसा हुआ है इसका माप ज़र ध्यान से देखिएगा त्योंकि अब इस जिले की तस्वीर ज़र बदलने वाली है जल्दी अलिगर्ण में NCR की तरश पर अब ग्रेटर अलिगर्ण बनाया जाएगा अलिगर्ण में रहने वाले वहां के खैरा रोड को अच्छे से जानते होंगे वहीं पर बनेगा ये ग्रेटर अलिगर्ण टाउंशिप इसके लिए लखनाओ की कंसल्टेंसी फर्म ने इंटिग्रेटिट हाउसिंग टाउंशिप की 3D डिजाइन और फोटोग्राप्स भी तयार कर लिए है तो क्या है ये पूरा मास्टर प्लान आएए समस्ते हैं अलिडोर, अटलपूर, एहमदाबाद, जतनपूर, चिकावटी, रुस्तमपूर, आखन और लहसरा विस्वान में जमी जुटाई जाएगी ADA की मताबे ग्रेटर अलिगर्ड सेक्टरों में वभाजित होगा जिसमें अलग-अलग श्रेंडियों की फ्लैटों की टावर बनाया जाएगी इसके लिए बीते दिनों कमिश्टर की अध्धक्षिता में होई बोर्ड की बैठक में टाउन्शिप के लिए हरी जंडी भी मिल चुकी है और टाउन्शिप के लिए ADA गवारा लखनों की फर्म से डिजाइन आधी भी तयार करवाया जा चुका है बताते चले ये पूरा शेत्र केंद्र और प्रदेश सरकार की तमाम योजनाओं को लेकर काफी महत्वोर्ड है इस रोड पर डिफेंस कॉर्डिडोर राजा महेंद्र पृताप सिंग स्टेट उनिवर्स चीली आधी प्रोजेक्ट बन रहे है वहीं दिल्ली NCR के लिए अलिगण को यही हाईवे जोड़ता है जेवर एरपोर्ड की कनेक्टिविटी के लिए भी यही रास्ता जाता है इन तमाम वजहों के चलते एडिये की हाउसिंग टाउंशिप काफी महत्वोर्ड होने वाली रहे पर यह टाउंशिप को इस तरह से समझ सकते हैं कि यह एक तरह से शहर के अंदर शहर की तरह होता है टाउंशिप में रहने वाले निवासियों को रोजमनरा की सुवधाएं आसानी से उपलब्ध होती है Township Living शहर में रहने के सभी फाइदे प्रदान करता है और सब कुछ इसमें पैदल ही उपलब्ध होता है अस्पताल, शॉपिंग सेंटर और स्कूल सही सभी सुविधाएं पास में होती है Township Living बड़े खुले स्थान, उद्यान जॉगिंग ट्रेल्स और खेल के मैदान प्रदान करता है जो बच्चों से लेकर बुढ़ों तक सभी के लिए उप्युक्त होते हैं इसके अलावा कारेस्थल तक चलने का विकल भी मौझूद होता है जो कारेजीवन संतुलन में सुधार करता है तो बस आज की वीडियो में इतना ही इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? कॉमेंट सेक्षिन में लिख कर बताना बिल्कुल न भूले देखते रहें और करते रहें बातें यूगूद नमस्कार